माएइ जहें दूस्था वानका को लेकर सबसे बड़ी अपडेट निकल कर सामने आ रहे हैं दूस्था जो भी हम यह अपडेट मिली है तो मैं उस अब्रेट के माधियाप से रहा का आपगे रहें तो भी अपडेट मिली है तो आप लोग बने रहें से पहले आप लोग मेजल पर नहीं से स्काइब कर लेना तो दोस्तों इक बात मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको लगता है कि वीडियो गलत है वीडियो गलत है तो भाई आप लोग देखें आपको लगता है तो यादि साइन है तो फिराल आप लोग देख सकते हैं तो इस वीडियो के मादधम से आप लोग बने तो दोस्तों मैं बताना चाहूंगा इसमें एक लोगों पर मैसेज आ रहा है जो लोग आनलाइन कर चुके हैं उनके पर एक मैसेज आ रहा है बहुत सारे लोगों पर आ रहा है और लोगों का एभी कहना है कि 45 दिन हो गया अभी तक मेरा पैसा नहीं आया है तो भाई कुछ लेकिन उसमें से बहुत सारे लोगों को उसमें अंडर प्रोसेसिंग दिखा रहा है और अंडर प्रोसेसिंग में है लेकिन फिर भी आपके पास यह मैसेज आ रहा है इस मैसेज का मतलब क्या है तो जब आपका फार्म अंडर प्रोसेसिंग में रहे तो भाई लोग परसान ह कि मेरा क्यों अंडर प्रोसेसिंग में है क्या प्रावलम है तो भाई आप लोग को चेक कर लेना है तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं इस मैसेज का मतलब क्या है कैसे क्या है आप लोग बने रहें तो फिराल इसमें आप लोग देख रहे हैं इसमें एक message सो हो रहा है मैं बता देना चाहता हूं उस message में क्या है लोग नहीं समझ पा रहे हैं योर claim application number उसके बाद application number दिया हुआ है उसके बाद यहां date जो भी date में आया हुआ है उसके बाद इसमें account number exception number यानि दोनों एक ही हो सकता है यानि दोनों मिलाकर करके एक नमबर दिया हुआ है उसके बाद तो यहां दे रहा है डिटेस में kindly भी चेक्ट है लॉगिंग ऑन दी पोर्टल CRCS में दे रहा है यह application number जाल करके जो है अपना status चेक कर सकते हैं आपको लगता है कि मेरा सब कुछ सही है मैंने apply कर दिया है मेरा फिर भी form है under processing में दिखा रहा है तो भाई आपको जातर की चेक कर लेना है जैसे ही आप जाएंगे चेक करने के लिए उसके बाद यहां कुछ number दिया हुआ है आपको उस नमबर को फेल करिएगा उसके बाद खुल जाएगा उसके बा प्रब्लम है वहां से आपको पता चलेगा बाई अगली वीडियो मिलते हैं तब तक न श्काले